एक दिल है, एक जान है।
फ्रेंड्स, टीवी की वो हसीना जिन्होंने बेहद ही छोटी उम्र में बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग बना ली और आज लोग इन्हें इनकी माइंड ब्लोइंग एक्टिंग और क्यूटनेस की वजह से लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और हाल ही में ये parineeti सीरियल में नजर आ रही हैं और इन्होंने अपने करियर की शुरुआत बहुत ही छोटी उम्र में की थी और आज ये अठारह साल की हैं और अपनी दमदार एक्टिंग और मेहनत के दम पर वो सब हासिल कर चुकी हैं जिसके कभी वो सपने देखा करती थी। लेकिन फ्रेंड्स, इनका यह सफ़र इतना आसान नहीं था। इन्होंने यहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है और आज इनकी इसी कहानी को इस वीडियो के थ्रू जानेंगे और साथ ही जानेंगे इनकी लव लाइफ से जुड़ी बहुत से इंटरेस्टिंग बातें जो शायद आप नहीं जानते होंगे, इसलिए वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा। तो चलिए देर न करते हुए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं और अभी तक किया नहीं है लाइक और सब्सक्राइब, तो जल्दी से कर दीजिएगा लाइक और सब्सक्राइब, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अठारह मार्च दो हज़ार पाँच को मुंबई महाराष्ट्र में एक मिडिल क्लास हिंदू फैमिली में एक बहुत ही क्यूट बच्चे का जन्म हुआ, जिसे आज पूरी दुनिया anchal Sahu के नाम से जानती है। अगर इनकी फैमिली की बात की जाए तो इनकी फैमिली में इनके मम्मी पापा और एक बड़ी बहन है जो कि एक डॉक्टर है। जैसे मैं आपको बता दूं कि ये अपने सिस्टर को अपने स्ट्रेंथ और अपना बेस्ट फ्रेंड मानती हैं। anchal के पापा द्वारिकानाथ साहू एक फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी में जॉब करते हैं और इनकी मम्मी एक हाउस वाइफ हैं। anchal टीवी पर जैसे दिखाई दे रही हैं, रियल लाइफ में भी वो बिल्कुल वैसी ही हैं। वो बहुत शांत स्वभाव की सेंसिटिव लड़की हैं। anchal अपनी लाइफ में इतनी सेंसिटिव थी कि अगर उन्हें कोई डांट देता था तो वो तुरंत ही रोने लगती थी। और मैं आपको बता दूं कि अपने पापा को अपना सुपर हीरो मानती हैं और उनसे बहुत प्यार भी करती हैं। इनके पापा बहुत सपोर्टिव हैं और हमेशा इन्हें फुल सपोर्ट किया है। anchal ने अपनी पढ़ाई मुंबई के एक प्राइवेट स्कूल से कंप्लीट की। वैसे मैं आपको बता दूं, वह स्टार्टिंग से ही पढ़ाई में बहुत अच्छी थी और उन्होंने हाई स्कूल की परीक्षा में चौरानवे परसेंट स्कोर किए थे। जब वह छह सात साल की थी तब उन्हें प्रिंट मीडिया और विज्ञापन में काम करने का चांस मिला और एक बाल कलाकार के रूप में अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की। anchal साल दो हज़ार ग्यारह में एक हजारों में मेरे बहना है टीवी सीरियल में बाल कलाकार के रूप में नजर आई। इसके बाद वो साल दो हज़ार बारह में लाइफ ओके क्राइम शो सावधान इंडिया में भी नजर आई और इसके बाद वो बाल कलाकार के रूप में ही बेगूसराय, लाजवंती, मेरी दुर्गा, शक्तिपीठ के भैरव टीवी सीरियल्स में नजर आई। anchal ने साल दो हज़ार ग्यारह में पूर्व भारतीय क्रिकेटर और क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर के साथ आई सी सी के एक एड शो में भी नजर आई, जिसमें लोगों ने एक छोटी बच्ची द्वारा किए गए एड को बहुत ज्यादा पसंद किया। इसके अलावा भी वो बाल कलाकार के रूप में कई एड वीडियोज में भी काम किया, लेकिन उन्हें बाल कलाकार के रूप में कोई खास पहचान नहीं मिली। और उसके बाद इनके लाइफ में बहुत ही बड़ा ट्विस्ट आया और अचानक उन्हें सीरियल्स का ऑफर मिलने बंद हो गए और फिर से ये ऑडिशन के लिए ट्राई करने लगी, लेकिन सभी इन्हें रिजेक्ट कर देते थे तो ये परेशान रहने लगी। तब इनके पापा ने कहा अगर ये एकेडमिक्स में अच्छी है तो anchal को इसे में फोकस करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर तो वैसे भी कुछ नहीं हो रहा है। फिर कम से कम एक हजार रिजेक्शन के बाद इन्हें एक सीरियल मिला और वह सीरियल था क्यों अच्छे दिल छोड़ आए, जिसमें उन्होंने मन से काम किया और उस सीरियल से उन्हें बहुत बड़ी पहचान मिली। और इसके अलावा दो हज़ार उन्नीस में रिलीज मर्दानी टू मूवी में इन्होंने अपना टीवी डेब्यू किया था, जिसमें इन्होंने एक छोटा सा रोल प्ले किया था। और इसके अलावा anchal एम एक्स प्लेयर की वेब सीरीज गर्लफ्रेंड चोर में भी एक्ट कर चुकी हैं। चंद जितनी आसान इनकी जर्नी लग रही है, दरअसल इनकी कड़ी मेहनत और संघर्ष का ही नतीजा है। और कुछ दिनों बाद इन्हें वसमा के रोल के लिए सेलेक्ट कर लिया गया। स्टार्टिंग में वो बहुत नर्वस थी, फिर शो के डायरेक्टर और उनकी टीम ने इन पर बहुत मेहनत की और उन्हें ग्रूम किया, जिससे उन्होंने अपनी एक्टिंग से शो में जान डाल दी। वसमा और उदय की एक्टिंग ही शो के टी आर पी की वजह बन गई। इस शो के बाद इनके बेहतरीन परफॉर्मेंस होने के बाद anchal को Barristerbabu सीरियल के लिए चूज कर लिया गया, जिसमें वो बड़ी bondita के रूप में नजर आई, जिसमें anchal और प्रवेश मिश्रा की केमिस्ट्री को इनके फैंस ने बहुत ज्यादा पसंद किया और बहुत सारा प्यार भी दिया। और हाल फिलहाल ये सीरियल parineeti में नजर आ रही हैं, जिसमें वो pari का कैरेक्टर प्ले कर रही हैं और इसमें इनके साथ नजर आ रहे हैं Ankur Verma and Tanvi Dogra. Friends, अगर इनके Instagram फॉलोअर्स की बात की जाए तो आज इनके Instagram पर तीन लाख से ज्यादा फॉलोअर्स हो चुके हैं। फ्रेंड्स, वैसे मैं आपको बता दूं कि ये भी सिंगल ही हैं और आगे भी ये सिंगल ही रहना चाहती हैं। आइए फ्रेंड्स, इनके कुछ फैक्ट्स भी जान लेते हैं। anchal को एक्टिंग के साथ साथ डांस करना भी बहुत पसंद है। anchal को नॉवेल पढ़ना बहुत पसंद है। anchal के फेवरेट एक्टर हैं वरुण धवन और फेवरेट एक्टर हैं आलिया भट्ट। ये एक पेट लवर भी है। तो फ्रेंड्स, यह रही anchal Sahu की छोटी सी लाइफ स्टोरी। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो जल्दी से कर दीजिएगा एक लाइक और ऐसे इंटरेस्टिंग एंड इंस्पायरिंग वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching this video. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you friends.